पुनोर जी नमस्कार, सोने के बहुंए बहुत तेजी आरही है, उसके क्या करण है? नमस्कार सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद यहां बुलाने के लिए और जहां तक हम सोने की बात करें तो हमने देखा है कि जब से रश्या और यूक्रेन की वार स्टार्ट हुई थी लास्ट मन्त में उसके बास से हमने देखा है कि जो ग्लोबल इन्वेस्टर से वो लगाताल रिस्कियर असेट से एक्जीट होकर के जो है सेफ़ एवन असेट की तरफ जा रहे हैं हमने देखा है कि ग्लोबल जो एक्विटी मार्केट से वहां पर सेल आफ देखने को मिला है डॉलर इंडेक्स में जो है यहां सेफ़ एवन बाइंग आते हो देखी है जेपिया को जो हम सेफ करंसी मांते हैं वहां पर भी हमने दूसरे करंसी के अगेंस्ट में जो है अच्छी बाइंग आते हुए देखी है उसके अगेंस्ट में हमने देखा है कि यूरो और जी बीबी में जो है तेज गिरावट देखने को मिली और जितने भी जो सेफ हैं जो मैटल से इस्पेशली प्रिशियस मेटल्स वहां पर हमने बढ़त आते हुए देखी गोल्ड की कीमते हैं अगस्त 2020 के बाद फिर एक बार इंटरनेशनल मार्केट में दो जार डॉलर पर ड्राइंग के लेवल फो पार करती हुए नजराई भारती बाजारों में हमना चबो नजार के ज चलते हैं यहां पर सोने और चांदी की कीमतों में मजबूती देखने को में आपको क्या लगता है कि यह तेजी की शुरुवात होई है या तेजी का अंत हो रहे हैं नई आंत हम नहीं कहेंगे क्योंकि जिस तरह से ग्लोबल हालाद है वो जो जियो पोलिटिकल टेंशन बने हुए हैं हमने देखा है कि यहां पर सेफ हैं जो अट्रेक्शन है वो बनता हुआ दिख रहा है गोल्ड में आज हमने 2,000 डॉलर पर ट्रायोंस के उपर ब्रेक आउट आते हुए देखा है इमिडियेट यहां पर कॉमेक्स में मेरा मानना ही की 2,000 लेवल के उपर प्राइस स से 1,230 डॉलर तक के लेवल भी जो है वो देखने को मिल सकते हैं तो फरदर 6 से 7 प्रतिशत की बढ़त यहां वरतमाल लेवल से इंटरनेशनल मार्केट में देखने को मिल सकती है भारती बाइजारों की अगर बात करें तो यहां रूपी में भी कमजोरी देखने को मिल रही तो भारत में इंफलेशन में आने वाले समय में बढ़त देखने को मिलेगी हायर एनरजी प्राइजेज और ग्रेंस और इडिवल ऑइल प्राइजेज के चलते हैं यहां ट्रेड डेफिसिट भी बढ़ते हों दिख सकते हैं तो रूपी में दबाव रहेगा भारती बाजार अगले एक से दो महिने में आते हुए देखेंगे तो अभी यहां पे क्लियरली जो प्रीशेस में बने हुए है कोई भी अगड़ी पाता है तो उसको बाइंग के तोर पर लेना चाहिए शौट से बचना चाहिए हमारा मानना है कि मोमेंटम पॉजिटिव है और गोल्ड में फिप्टी सेवन थाउजंड तक के लेवर्ज भी भारती बाजारों में आने की काफी अच्छी संभावनाए प्रतीत होती है तो अमेरिका में जो इन्फलेशन आया है उसका कुछ खास परवाव सोने को नहीं मिला बड़त करने में उसके क्या का बिलकुल हमने देखा है कि जो ग्लोबल इंफलेशन है उसका जो बेनिफिट गोल्ड को मिलना चाहिए था वो उतना देखने को नहीं मिला है उसके पीछे में जो रिजन हम कह सकते हैं कि जो ग्लोबल सेंटरल बैंक से उनकी तरफ से हमने मोनेटरी टाइटनिंग की शुरुआत होते हुए देखी बैं बैंक आप केनेडा ने ब्याजदरों में बढ़ोतरी की है बैंक आप उस्ट्रेलिया ने बढ़ाई है यूएस फेडरल रिजर्व की तरफ से हमने हौकिश कमेंट्स जो है वार के पहले आते हुए देखे थे हैं हलाकि जो लास्ट वीक फेडरल रिजर्व चेर्मिन जेरम पावेल की तरफ से हमने थोड़ा साफ्ट जो है इस्टेंस होते हुए देखा बावजूर उसके जो मार्च का जो मिटिंग है वह हम 25 बेसिस पॉइंट की बढ़त देख सकते हैं दूसरा डॉलर इंडेक्स में यहां बढ़त देखने को मिल रही है तो जितना फायदा सोने क इंफलेशन का मिलना चाहिए था वो मिल नहीं पाया लेकिन एक लेवल के बाद यह सारी चीज़ें डिसकाउंट होती हुए नजर आईगी और अब यहां पर गोल्ड में जो इंफलेशन का जो है जो फैक्टर है वो फैक्टरीर होना शुरू होगा और वो कहीं ने कई कीमतो को सपोर्ट करेगा गोल्ड के ना बढ़ने का एक परमुक कारण यह बताया जा रहा है कि बहुत से जास्ती बैंकों ने सोने की खरीदारी बंद कर दी ती रशिया के जो प्राइम बैंक है उन्होंने दो साल से सोना खरीदा ही नहीं था अभी कुछ दिन पहले उन्होंने सो से जो वहाँ पर उनको भी हिदायत दी गई है कि वो डालर के बजाए जो है यहां पर गोल्ड में निवेश जो है कर सकते हैं से फेवें करन्सी के रूप में हमने देखा है कि उसके अलावा जो दूसरे ग्लोबल सेंटरल बैंक से उनकी तरफ से भी फिर यहां पर सोने में बाहिंग आती हो दीखी है को SvDR का जो पागोल्ड फंड ने वहाँ पर फिर अमने एक बार जो है जो वोल्डिंग है वो इसमें बढ़ाद आते वह देखी है बारत में इंपोर्ट जो है वो रिकोर्ड इस तरफर आते वह देखे हैं तो जो हमने यहां पर कोविड के दर्म कि पुरानी पीडी इसमें इंवेस्मेंट के दोर पर विश्वास करती थी कि यह कभी भी फाइदेगास होदा है लेकिन नहीं पीडी को इसमें कोई लगाव नहीं है पिलकुल हमने देखा है कि जब से जो क्रिप्टो करनसी का हम बात करें वह यहां पर आया है तो उसके बाद जो मिलेनियल से उनका रुझान थोड़ा सा जो प्रिशेस मेटल्स की तरफ ना हो करके क्रिप्टो की तरफ हुआ है लेकिन हमने देखा है कि जो वार का सिचुएशन निर्मित हुआ है और क्रिप्टो एक ऐसा असेट क्लास है जहां पर कोई उसका रेगुलेटर नहीं है अ तेरा मानना है कि आने वाले समय में जो इन्वेस्टर से वो इस बात को समझेंगे और उनका भी जो है फोकस वो यहां पर जो प्रिशेस मेटल से उसकी तरफ आता हुआ दीख सकता है यह आपको लगता है कि एटीएफ और सवरेन बांड से खबत में बिर्दी होनी चाहिए करिकी वह नहीं हुई है यहां पर हमने देखा है कि जो भारती निवेशकों का फिसिकल गोल्ड की तरफ था यहां पर सोब्लें घुल बांड और गोह इवाने की वज़े से जो रिटेल निवेशा के उनका गोल्ड के प्रती रुजान बढ़ा है और हमने देखा है कि जिस तरह से भारत सरकार ने जो सोरेंट गोल्ड बॉन्ड लेकर के आये हैं तो रिटेल निवेशा को ने वहाँ पे काफी अच्छा जो है वो उसमें इंट्रेस्ट दिखाया है गोल एक थीर फोर इहां और यहां सोरेंट गोल्ड बॉंड में देखने को मिला वह तो मैं नहीं महांता कि यहां पर अट्रेक्छन नहीं है बिल्कुर इहां पर अट्रेक्शन देखने को मिला है और काफी अच्छी इंक्वारी इंटिए ऐधको यहां पे इंवेस्टर गोल्ड बॉंड वहां पर लगा आते हुए देखते हैं यहां पे इंवेस्टर जो आरे हैं और यह जो नए जो इन्वेस्टमेंट असर है आपके साथ से वार का जो प्रीमियम है वो मैं मानता हूं कि 25-30 प्रतिशत रहेगा और वही कच्छे तेल की कीमतों का भी हम मानते हैं लगबग 20 प्रतिशत के आसपास आप मान सकते हैं लेकिन मेरा मानना है कि 40-50 प्रतिशत का जो रोल है वो इंफलेशन का रहने वाला आने वाले समय में इंफलेशन को हम बिलकुल नकार नहीं सकते हैं और जिस तरह से जो ग्लोबल एनरजी के प्राइज बढ़ रहे हैं तो वो दुनिया भर के जो इंफलेशन के जो फीगर से उनको एलिवेटेट रखेंगे और आने वाले समय में वो जो प्रिश्यस मेटल से कि उसकी तो कहीं उससे गुल्ड में कितनी व्रृदी हो और उसकी कोई स्टडी है क्या बिलकुल यहां पर अगर हम डॉलर इंडेक्स ऑ में जब जब भी बढ़ात आती है तो हम सोने की कीम्टों में मुनाफा वसूली देखते हैं लेकिन अभी यहां पर सिचुएशन जो हो तो थोड़ा सा reverse होता हुआ दिख रहा है क्योंकि डॉलर इंडेक्स में जो बढ़त आ रही वो से फेवन डिमांड की वज़े से आ रही है जिस तरह से वार का situation निर्मित हुआ है तो उसके चलते हमने डॉलर इंडेक्स में जो है बढ़त आते वे देखी है तो डॉलर भी यहा हैं तो कहीं ने कहीं यहां पर जो दोनों चीज़ें आप सेम डाइरेक्शन में जाती हुए निजर आईगी दूसरा अगर हम इंडिया के रेफरेंस में बात करें तो जो करंसी का जो डेप्रेसिएशन है जो करंसी की जो कमजोरी है वो भी यहां पर कीमतों में बढ़त जो ह होता है तो वह यहां पर भारती बाजारों में कीम्तों में सप्फोर्ट करेगा मतलब कीमते पॉजेटीव ट्रेडagneri में रहेगी और यहां पर जो डॉलर इंडेक्स की मजबुती है वह भी अभ यहां डिसकांट तो इसका फाइदा मुझे लगता है रशिया वाले भी नहीं ले पाए रशिया के रूबल में जो गिरावट के पीछे मुख्य वज़ा है कि जो वेस्टन कंट्रीज की तरफ से जो सेंक्शन लगते हुए देखे हैं उसके चलते हमने वहां की करंसी में प्रत्याशित गिराव नहीं है तो उसके चलते हैं पर रशियन करंसी में डेप्रिशेशन देखने को मिल रहा है और उसका बैनेफिट जो सीधे तोर पर डॉलर को मिला है ना कि दूसरी करंसी तो आने ही वाले थे हो तो उन्डर सुट था उसमें कोई ऐसी कोई अन फॉरकस्टेड बात नहीं थी लगे है और रशिया काफी सारी चीजों का बड़ा एक्सपोर्टर है और जो श्ウिट जो देखने को मिला है तो वो एक मुख्य मज़े है अपने पॉर्टफोलियो का कितना परसेंट गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए गोल्ड और सिल्वर में अभी जो करन्ट सिचुएशन है नॉर्मली हम आरिक्मेंट करते हैं कि 10-15 परसेंट जो प्रीशस मेटल में होना चाह सकते हैं अगर कोई एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो वो अपने निवेश को यहां 25 प्रतिशा तक भी कर सकता है तो सिल्वर में वो लेहर नहीं आई है जो गोल्ड में आई है सिल्वर यहां पर इंडस्ट्रियल मेटल की तरह भी ट्रीट किया जाता है उसके चलते हमने यहां पर देखाए कि थोड़ी जो बढ़ा थे वो कम है सोने के कंपेरिजन में लेकिन वहां भी एक अच्छे ब्रेकाउट होते हुए नजरा है और जिस तरह से हमने सारे इंडस् से नहीं हो पा रही थी और हमने यहां पर गत्सप्ता 25.90 के ऊपर क्लोजिंग आते हुए देखी अब यहां पर सिल्वर भी एक अच्छी रेली के लिए तैयार है और मेरा मानना है कि यहां पर सिल्वर में भी लगवक 8-10 प्रतिशत की बढ़त आने वाले समय में देखने को मिल सकती है कीमते 28-28.5 डॉलर पर ट्राइंज इंटरनेशनल मार्केट में दिखा सकती है कोई भारती वाइदारों की अगर मैं बात करूं तो 78,000 तक के लेवल्स यहां चाली में भी देखने को मिल सकते हैं वो सिल्वर का तो भी एक एटीएफ है गोल्ड के सिल्वर के यहां पर यहां सिल्वर के अभी दो से तीन एटीएफ जो हो अल्रेडी आ चुके हैं और काफी अच्छा भुजान वहां पर निवेशुकों का देखने को मिल रहा है तो यहां पर डायरेक्ट एटीएफ के मात्यम से भी जो छोटा निवेश जो लिक्विडिटी काफी अच्छी है तो वह यहां ले सकते हैं और सिल्वर में भी हमने देखा है कि निपॉन का यहां पर इटीएफ है तो उनमें लिक्विडिटी काफी अच्छी है बाकि इन्वेस्टर्स जो दूसरे एटीएफ जो हैं वो भी काफी अच्छे हैं और रेप कुंसा अच्छा लगता है दोनों चीज़ें अपनी जगे अच्छी है सौरेंट गोल्ड बॉंड में यहां पर आपको 2.5 परसेंट का इन्यूर इंटरेस्ट मिलता है और भारत सरकार की वहां पर ग्यारंटी है लेकिन जो आपका होल्डिंग पीरियड है वो थोड़ा लंबा सकते हैं हाला कि सोरेंट गोल्ड बॉंड भी लिस्टेड है लेकिन वहां पर लिक्विडिटी का थोड़ा इशू रहता है तो उस लिहाज से जो शौट टर्म के निवेशक है उनको यहां पर ETF में निवेश कर सकते हैं लेकिन जो लंबी अवधी के निवेशक है मेरा मानना ह है तो जो लंबी आओधी के निवेशक है कि वह बिल्कुल यहां पर सोरेंट गोल्ड में जा सकते हैं और इवन जो एक्विडी मार्केट में भी हम ट्रेड करते हैं तो वहां पर फैसिलिटी उसमें बिल्कुल मिलती है और आप संक्षेप में क्या कहना जाएंगे संक्षेप में अभी मेरा यह कहना है कि जो वार का काफी अंसर्टन सिच्वेशन है और हम काफी बड़ी वोलेटिलिटी जो है मार्केट में देख रहे हैं ऐसे बाजारों में यहां पर बहुती सालधानी के साथ ट्रेड करना चाहि जो भी कमोडिटी आज हमने आपके साथ डिस्कस की है उसमें मेरी कोई परस्नल वोल्डिंग नहीं है एक बात बताएए मुझे गोल्ड इंवेश्मेंट के लिए अच्छा है कि ट्रेडिंग के लिए अच्छा है नहीं गोल्ड को मैं यहां पर जो है वो एक असेट क्लास न निवेश के तोर पर देखना चाहिए इंफलेशन यहां पर हमेशा रहने वाला है जब तक इंफलेशन रहेगा आपकी करंसी डेप्रिशेट होगी तो आप अगर यहां गोंड को अपने पोर्टोलियों में रखेंगे तो कुछ हग तक आप अपनी करंसी के डेप्रिशेशन को कर पाएंगे तो गोल्ड को एक निवेश के तोर पर देखना चाहिए आपको क्या लगता है कि अमेरिका में इंफलेशन और बढ़ सकता है बिल्कुल बढ़ेगा अगर यहां पर जो कचे तेल की कीमते हैं अगर वो एलिवेटेड रहती हैं हमने देखा है कि 100 डॉलर के उप तो यहां पर धार सब्किर्ण रखेंगा बाकी डैवलडर डेवलपिंग कंट्री दो सभी जेङे इंफलेशन फे रहेगा मनुद्व की जनकार ही जनकरी देने के लिए बहुत बहुत जन्यवाद हम दूसरी कमोंडिटिस की भी आप से चर्चा करेंगे बिलकुल थेंकियो सर